दिसंबर 2022 दिसंबर का महीना शुरू हो गया है। कर लें ये काम। इस महीने में हम लोगों को कुछ महत्वपूर्ण काम अवश्य करने चाहिए जो इस प्रकार हैं। और हिंदू धर्म के के प्रत्येक व्यक्ति को यह काम हर रोज करने अनिवार्य हैं। अगर आप सच्चे हिंदू हो तो आप लोगों को यह सभी के सभी नियम अपने घर में लागू करने होंगे, तभी बरसेगी लक्ष्मी जी की कृपा। एक, आइए जानते हैं इस महीने में हमें क्या काम करने चाहिए। तप के बिना सफलता नहीं मिलती। तप अर्थात तपना। जैसे आग में तपने के बाद ही सोने का मूल्य बढ़ता है, वैसे ही जीवन में परम लक्ष्य की प्राप्ति के लिए तप यानी कि परिश्रम जरूरी है। सुख, शांति और धन के लिए निरंतर मेहनत और पुरुषार्थ करें। दो, पीपल में श्री हरि विष्णु का वास माना गया है। दिसंबर 2022 में रोजाना सुबह पीपल पर जल अर्पित करें और गुड़ चढ़ाएं। मान्यता है इससे माँ लक्ष्मी अति प्रसन्न होती हैं और आर्थिक स्थिति मजबूत होती है। ये उपाय मार्गशीर्ष पूर्णिमा 8 दिसंबर 2022 को जरूर करें, इससे जल्द लाभ मिलेगा। तीन, साल की आखिरी पूर्णिमा दिसंबर में ही पड़ रही है। पूर्णिमा के दिन भगवान सत्यनारायण की कथा करें। लक्ष्मी नारायण को चंदन का तिलक अर्पित करें। इसे स्वर्ण माथे पर लगाएं। इससे सोया भाग्य जाग जाता है। चार, आर्थिक तंगी से जूझ रहे हैं या फिर हाथ आया पैसा खर्च हो रहा है तो इस साल दिसंबर माह के हर शुक्रवार पर अष्टलक्ष्मी स्तोत्र का विधि पूर्वक पाठ करें। मान्यता है इससे बचत भी होगी और आय के स्रोत भी खुलेंगे। पाँच, साल के आखिरी माह में 9 दिसंबर 2022 से पौष माह की शुरुआत हो रही है। पौष माह में नियमित रूप से सूर्यदेव को जल चढ़ाने पर संपन्नता, मान सम्मान में वृद्धि होती है। छह, पौष माह में पितरों के लिए तर्पण और श्राद्ध कर्म करने से धन, अन्न की कभी कोई कमी नहीं होती। पितरों के आशीर्वाद से वंशजों पर आने वाले हर संकट का नाश होता है। सात, दिसंबर में आने वाला पौष माह सूर्य को समर्पित है। ऐसे में इस माह के हर रविवार को व्रत रखकर सूर्य को तिल चावल की खिचड़ी का भोग लगाएं। कहते हैं इससे लंबी उम्र का वरदान मिलता है। आठ, दिसंबर माह में मोक्षदा एकादशी तीन दिसंबर 2022 और सफला एकादशी 19 दिसंबर 2022 को है। कहते हैं इस एकादशी पर जरूरतमंदों को अन्न गर्म वस्त्र, कंबल और जूते चप्पलों का दान करने से सारे बिगड़े काम बन जाते हैं। लंबे समय से अटका धन वापस मिल जाता है। नौ। घर में रोजाना सुबह जो भोजन बनता है उसका एक हिस्सा पशु पक्षियों के लिए निकालना चाहिए। पहली रोटी गाय की, मछली चींटी को आटा खिलाएं, कुत्ते को भोजन दें, पक्षियों को दाना डालना, इनमें से एक कार्य रोजाना करने से तरक्की का मार्ग आसान हो जाता है। दस। अच्छे व्यवहार और विचार व्यक्ति को सम्मान का पात्र बनाते हैं। ये गुण व्यक्ति में संस्कारों से पैदा होते हैं। जो रोज सुबह उठकर अपने बड़ों का आशीर्वाद लेकर दिन की शुरुआत करते हैं, उनके घर में मां लक्ष्मी सदा मेहरबान होती हैं। ग्यारह। धर्म कर्म के कार्य से जुड़ा मनुष्य कठिन परिस्थितियों में भी अडिग रहता है। नकारात्मकता उससे दूर रहती है। लक्ष्य प्राप्ति का मार्ग सुलभ हो जाता है। रोजाना सुबह उठने के बाद थोड़ी देर वेदों और ग्रंथों का अध्ययन करें। समय का अभाव हो तो मंत्र जाप इसका सरल उपाय है। अपने इष्ट देव का मंत्र जाप करें। बारह। योग से ही रोग का नाश होता है। अगर प्रतिदिन योग और व्यायाम के लिए समय निकालेंगे तो दिन तो अच्छा जाएगा ही, अपने काम को पूरी क्षमता के साथ पूरा कर पाएंगे। तेरह। शास्त्र और हमारे बड़े बुजुर्ग हमेशा कहते हैं, मदद से ही सबका भला होता है। कहते हैं सबसे ज्यादा सफल वह होता है जो दूसरों से पाने से अधिक सामने वाले के लिए मदद को तैयार रहता है। रोजाना अपने कार्यस्थल, घर में एक दूसरे का सहयोग करें, इससे कार्य भी जल्दी पूरा होगा और मानसिक शांति भी मिलेगी। चौदह। रसोई घर का अहम हिस्सा है। यहाँ माँ अन्नपूर्णा और माँ लक्ष्मी का विराजमान होती हैं। ऐसे में सुबह स्नान के बाद ही रसोई में प्रवेश करना शुभ होता है। कहते इससे धन और अन्न के लिए कभी मोहताज नहीं होना पड़ता। पंद्रह। खरमास 2022 दिसंबर में खरमास का प्रारंभ 16 दिसंबर शुक्रवार से हो रहा है। हिंदू धर्म में व्रत और त्योहार की तरह खरमास का भी विशेष महत्व बताया गया है, लेकिन खरमास के दौरान कोई मांगलिक कार्य नहीं किया जाता है। भक्तों, आप लोगों को अगर हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमको कमेंट करके जरूर बताना और हमारे Hanu SGK channel को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि हम जो भी वीडियो भेजे वह सीधे आप लोगों तक पहुंच सके।